मुनवर फारोखी की बातों को किया मननारा चोपड़ा ने इग्नोर और अकी हुई तब्यत खराब वेल सिल्मान कान का शो बिग बॉस सीजन 17 के लाइफ फीड में हमें देखने को मिला किचन एरिया में अरुन और मुनवर दोनों ही चौपिंग कर रहे होते हैं शाहा पर मननारा चोपड़ा की वज़़े से कुक्रु को अलाम बचता है सिहा मननारा चाइ गैस पर छोड़कर काउच पर जाकर सोचाती है जिसके बाद विक बॉस कुक्रु को अलाम नंधार को चगाने लिए बचाते है फिर मुनवर इस बात पर कहते हुए नज़र आते हैं कि आज घर किस काफी सारे कंटेस्टिन सो कर रूल ब्रेक कर रहे हैं और इन सारी चीजों का हिसाब अरुन को रखना होगा जिहां औरा की घर में तब्यत कराब है जिसकी वज़ा से औरा दिन बर सोते हुए नज़र आए हैं और इस वक्त घर की सारी बाग दोड़ वाइस कैप्टन यानि कि अरुन मा शेक्टी के हाथों बे हैं मynnवर अरुन से कहते हुए नज़र आये कि उन्हें हर कंटेस्टेंग का हिसाब रखना होगा और और औरा को देना होगा किन-किन कांपाँट्रेंग से कितनी बार घर में कुक्डू को बचा है याँ, अंकीता लोकईडे की वज़ज़े से चारवार घर के अंदर कुक्डू को अलाम बचता हुए नज़र आये था वही ईशा भी सोती हुई नजर आई थी और उनके लिए भी कुक्डुकु बजा था अब मनारा चोपड़ा की वज़ा से घर के अंदर कुक्डुकु बजा इन्हीं सारे मुद्धों पर अरुन और मनवर बात करते हुए नजर आते हैं कि हर एक केंटेस्टेंट का हिसाब रखा जाएगा और कैप्टेन को दिया जाएगा कैप्टेन जो है वो कौन ने कितने ज्यादा रूल्स ब्रेक किया है उसके हिसाब से ही सजा देते हैं वेल मनारा भी यहाँ पर आती हैं उनके सामने भी मनावर गयते हुए नज़र आते हैं कि मनारा की बचा से गर का एक रूल ब्रेक हुआ है और इन सारी चीजों का हिसाब औरा को दिया जाएगा और औरा हर कंटेस्टेंग को उससे रिलेटेट सजा भी देने वाले हैं वेल मनारा को यह बात बिल्कुल अच्छी नहीं लगती कि मनावर उनके फ्रेंड होने के बावजूर इस तरीके की बातें उनसे कर रहे हैं मनारा को मनावर का मज़ाख बिल्कुल भी पसंद नहीं आता हलाकि मनारा यहाँ पर बिना कुछ कहे चुपचाप अपनी चाय लेकर म मनावर की सारी बातों को इग्नोर करकर वहाद से जाती हुई भी डर्जर आती है वन आपका मनावर फारुकी की मनना रख रहे कही इन बातों पर क्या कुछ है कहना हमें कॉवेंस में जरूर बताए ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें